नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं फॉन रिकार्डेट वोकल्स को प्रोसेस करने का अगर आपके पास फॉन रिकार्डेट वोकल्स है तो आप उसको कैसे प्रोसेस कर सकते हो कैसे आप अपने vocal को compress कर सकते हो, कैसे क्यों कर सकते हो, कैसे अपने vocals के अंदर reverb और delay अपलाई कर सकते हो, उसको किस तरह से professional बना सकते हो जैसे कि मैंने अपने vocals को फोन से record किया है, और इसका कुछ जो नौइस है, आपको यहाँ पर देखने के मिल जाएगा, सुनने को भी मिल जाएगा, और हमारा vocal कुछ इस तरह से लग रहा है रुख जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा रुख जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं कि क्या से क्या हो गया इंसाफ कर दो, मुझे माफ कर दो, इतना ही कर दो तो फाइनल इस तरह की से हमारा vocals है, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अपने vocal को clean करने के लिए हम अपने vocal से noise को हटाएंगे, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था है, कि हम अपने vocal से noise को कैसे हटा सकते है सोर सराबा, अगर आपके vocals के अंदर record हो जाता है, चाहे आप mic के थरू record करो, या phone के थरू record करो तो उस सराबा vocals को कैसे आप clean कर सकते हो, तो कुछ नहीं करना है, फटा-फट आपको यहाँ पर click करना है, edit samples के उपर जाना है और यहाँ पर जानने के बाद में आपका vocals यहाँ पर खुल जाएगा, और यह जो आपको noise दिख रही है, यहाँ थोड़ा सा हम आपको जोम करके दिखाते है, यह जो आपको noise दिख रही है, थोड़ा सा आपको कहीं से भी आपको यहाँ से इसको select करना है, select करने के बाद में जो आपको clean up का option दिख रहा है, note दिख रहा है, जिसको embrace भी बोलते हैं, इसके उपर आपको एक बार click करना है, और click करने के बाद में कुछ इस तरह से interface आ जाएगा, अब यहाँ पर आपको require noise profile के उपर आपको click कर देना है, उसके बाद में आपको control एसे पूरे vocal को आपको select करन है, तो जैसे आप set के उपर click करोगे, तो यहाँ पर भी आप देखना, आपका vocal से जो भी noise था, source राबा था, वो यहाँ से remove हो जाएगा, अभी यहाँ पर देख सकते हो, D noise हो रहा है, यहाँ पर सबसे उपर देख सकते हो, hint final में, और भी इसका जो noise है, वो यहाँ पर बिल् इस तरह से सुनाई दे रहा है, वो चैस आप देख सकते हैं, मैं बार बार उपर भी प्ले कर रहा हूँ, नीचे वाला भी प्ले कर रहा हूँ, कोई भी आपको different सुनने को नहीं मिलेगा, लेगिन हाँ एक चैस है कि noise जो था, वो बिल्कुत पूरी तरीके से remove हो चुका है, जो noise यहाँ पे था, आप इसको headphone में सुनिएगा, और यह जो noise था, काफे तक clean हो चुका है, पहले वाले को हम यहाँ से हटा देंगे, उसके बाद में पहले वाले के उपर double click करेंगे, और इसको डाल देंगे अपने दूसरे चैनल track पहने की, हमारा insert one पे, अब क्या गरें तो यहाँ पे हम use करेंगे, FL Studio के stock plugins, Fruity Parametric EQ2, इससे हम अपने vocals को clean करेंगे, और clean करने के लिए, क्या करेंगे, यहाँ पे हम preset को use कर सकते हैं, इससे SM preset को use कर लेंगे, उसके बाद में low कितना cut करना है, हम अपने vocals को सुन करके, यहाँ पे decide करेंगे, तो यहाँ पे कर देते ह यहाँ से हम इसको सुनते हैं, तो low frequency देख लिए, कहाँ से start हो रही है, तो हमने यहाँ से low को cut कर दिया है, यहाँ पे जो बहुत ही बेकार, जो sound था, और मैंने बिल्कुल पूरी तरीके से remove कर दिया, अब कौन सा sound था, अगर आपको सुनना है, तो यहाँ पे आपको right click करके low pass के उपर click कर देना है, साइद कुछ न सुनाई दे, या फिर अगर bass होगा किसी भी singer की आवाज में, तो bass साइद आपको सुनाई दे जाए, ठीक हैं, तो अभी फिलाल इतना ज़्यादा bass नहीं है हमारे पास, हमारे vocals के अंदर, तो अभी आपको ज़्यादा कुछ सुनाई निदीर होगा, लेकिन इससे क्या होगा, कि हमारा vocals काफियत तक clean हो जाएगा, उसके बद में हाइस को यहाँ पर cut करना है, ज्यादा नहीं cut करना है, प्रुख जिंदगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा, इसको करने की बाद में second plugin हम यहाँ पर use करने वाले हैं, इसी को दु move करना है, तो क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको हम reduce करेंगे, बहुत जदा सुनेंगे, फिर इस frequency को हम cut करेंगे, यहाँ पर बहुत बेकार से frequency आ रही है, तो इसको हम यहाँ से लगभख थोड़ा सा ऐसे cut कर देंगे, second देखते हैं, कि रुखुजिंदगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, रुखुजिंदगी यहाँ जैसे कूकर जिसी जो CT होती, वो यहाँ पर आ रही है, तो इस तरह से हम इसको cut कर देंगे, तो हमारा वोकल यहाँ पर clean हो जाएगा, उसके बाद में अब हम यहाँ से यूज करने वाले हैं fruity compressor, यानि कि हम अपने वोकल को यहाँ पर compress करेंगे, तो इसके लिए हम इने यहाँ पर एक stock plugins यूज किया है, इसको कर लेते हैं, say हम detest, और यहाँ पर इसके meter के ओपर देखिएगा, इसका meter कितने db जा रहा है, इसका जो peak है, कहां कहां पर बहुत ज हम ने सोचा नहीं था कभी ऐसा, रुखु जिन्दगी मोड लिया कैसा, सबसे quiet part देखें कि कितना जा रहा है, आता नहीं यकी क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुम से बेवफा हो गया, इनसाफ कर दो यहां पर लगभग मैनस 6 db, इसका जा रहा है सबसे quiet part, ठीक है, तो इसको यहां से हम थोड़ा सा इसका threshold कम करेंगे, लगभग मैनस 20 db कम कर देंगे इसका threshold, उसके बाद में क्या करेंगे, रेसियो को apply करेंगे, लगभग 2 is to 1 या 3 is to 1 करके देख लेते हैं, कितना हमें कि जो dynamic range है, वो काफिया तक control हो जाएगी, और हमारा वोकल से वो एक level में आ जाएगा, तो हम यहां से इसका threshold set कर दिए, उसके बाद में ratio set कर दिए, कि कितना हमें compression अपने वोकल के इंदर apply करना है, रुख जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं अकी क्या से क्या हो गया, तिस तरह मैं तू मुस्से रुख जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, इसका loud कम हो गया, क्यों कम हो गया, क्योंकि मैंने इसके threshold को कम करिया है, जो quiet part था, लगभग उतने तक हमने threshold set किया, जिससे जो हमारा loud जा रहा है, जो बहु जदा loud जा रहा था, वो यहां पे control hooker के एक label में आ जाए, उसके बद में attack का काम क्या होता है, कि कितना जल्दी जो compression है, वो start होगा हमारे vocals के उपर, तो अभी यहां पे 15 millisecond set है, आप चाहो तो बिल्कुल इसको और भी जदा fast रह सकते हो, 0 millisecond पे, ठीक है, अपने हिसाब से देख लेना, और फिर इसका release time, 200 millisecond, 250 millisecond या 300 millisecond तक आप इसको set कर सकते हो, फिर यहां पे आ जाता gain label, जितना आपने इसके loud को reduce किया है, कम किया है, वोकल को compress करते समय, तो क्या करना है, आप उसके label को, उसके जो loud को है, आप उसको बढ़ा सकते हो, यहां कि gain को यहां से बढ़ा सकते हो, रुख जिंदगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था, तो जो हमारा loudness ने हैं पे खो गया था, अब यहां से बिलकुल हमें पूरा मिल गया, उसके बाद में, हम यहां पे एक plugin से यूज़ करेंगे, डानमाइक सी है, sound goodizer, इसके अंदर देखो कई सारे अलग अलग preset र करेंगे, आप अपने साब से देख लिजेगा कि आपके वोकल के हिसाब से कौन सा प्रेशर सबसे बेश्ट आ रहा है, रुख जिंदगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था, कभी ऐसा, उसके बाद में, अपने amount को यहां पे sit कर दीजेगा, इतना करने के बाद में, अब अगर आप auto tune भी यूज़ करना चाहते हो, तो आप यहां से auto tune भी यूज़ कर सकते हो, तो हम जाएंगे more plugins के अंदर, और उसके बाद में यहां पे जो भी सारे plugins से, वो यहां पे आ जाएंगे, और यहां से हम सर्च कर लेते हैं, auto tune pro, यह खुल गया, अब यह ची देख करेंगे, retune speed थोड़ा सा मिहां से कम ही रखेंगे, जदा नहीं चाहते हैं, flex tune को लगबग 8-10% और heaven edge को बिल्कुल यहां पे hand rate करतेंगे, यह कुछ इस तरह से, उसके बाद में अब इसके अंदर हमें reverb apply करना है, delay apply करना है, तो हम चले जाएंगे सबसे पहले delay, या हम लगा आते हैं, सबसे पहले यहां से reverb, और weight को भी थोड़ा सा बढ़ा देंगे, और size को यहां से लगबग 40% तक रखना है, अगर एक दिखाई नहीं दे रहा कि 40% कहां पे है, तो आप इसके hint panel में देखेगा, यहां पे आ जाएगा, और अगर आप reverb के base को बढ़ाना चाहते हो, तो आप इसका percentage आप यहां पे use कर सकते हो, डीके को भी आप जितना बढ़ाना चाहते हो, आप यहां से बढ़ा लीजिएगा, delay भी आता है reverb के अंदर, उसको भी आप यहां से जितना चाहो उतना बढ़ा सकते हो, आपके vocal के साब से सुनते हुए, आपको इसको set करना है, मैं हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, रुखु जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं यकी क्या से क्या हो गया, तिस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया, इनसाफ कर दो, मुझे माफ कर दो, इतना ही कर दो करम, दिल दे दिया, ठीक है इतना रखेंगे, उसके बाद में सेकंड प्लिगिंस यूज़ करने वाले हैं, फ्रियूटी डिले, इसके अंदर हम जाएंगे, प्रिसेट के अंदर आप यहाँ पे क्लिक करके प्रिसेट पे जा सकते हो, अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे, तभी आप प्रिसेट पे जा सकते हो, तो यहाँ से हम डाल देंगे पिंग पॉंग, और उसके बाद में डिले के टाइमिंग को और वेट को यहाँ से कंट्रोल करेंगे, सुनते हुए अपने वोकस को, तो इसके लिए क्या क रुखु जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं अकी क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया, इंसाफ कर दो, मुझे माफ कर दो रुखु जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, ठीक है, इतना रखेंगे, अब यहाँ से रिवर्ब को अप्लाई कर देंगे, और अब हम सुनते हैं अपने वोकल्स को रुखु जिन्दगी ने मोड लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं यकी क्या से क्या हो गया, तिस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया, इनसाफ कर दो, मुझे माफ कर दो, इतना ही कर दो करम, दिल दे दिया है, जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम, तो आप अपने फोन से वोकल को रिकार्ड करके इस तरह से प्रोसेस कर सकते हो, उतने एच्छी तो क्वाल्टी यहां पर नहीं बनेगी, क्योंकि आपके फोन से रिकार्ड हुई है वोकल्स, ठीक है, तो यह चीज है कि आप कुछ हद तक अपने वोकल्स को यहां पर कर दीजेगा